और चैनल। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कल banknifty कौन से लेवल पे बेस्ट मूवमेंट कर सकते हैं, कौन से लेवल पे हम लोग बाई या सेल कर सकते हैं, उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। और उसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट trading psychology के पॉइंट के ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। तो पूरा वीडियो जरूर देखना। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और ज़्यादा जानकारी चाहिए के लिए आपको हमारे Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram channel का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, उस लिंक के जरिए आप जाके Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो first of all daily chart में अगर आप देखेंगे तो banknifty एक हैमर टाइप का कैंडल बनाया। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक पैनिक सेलिंग आया था जबकि 34,500 के नीचे, भले मैं मार्केट थोड़ा गैप अप ओपन हुआ था, लेकिन उसके बाद मार्केट कंटिन्यूअसली पैनिक सेलिंग हुआ एंड 34,000 के आसपास आके उसने सपोर्ट लेके फिर सेकेंड मतलब कुछ देर कंसोलिडेट किया, फिर जाके अच्छा रिकवरी देखे, लगभग क्लोजिंग प्राइस के आसपास जाके इसने जाके क्लोज दिया है। तो एक मिक्स टाइप का सेशन था लास्ट ट्रेडिंग डेज में। अभी कल के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, कल के लिए बेस्ट जो सिनेरियो रहेगा, कौन सी लेवल पे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो अगर लास्ट फ्राइडे का क्लोजिंग दिखा जाए, वर्ल्ड ग्लोबल सेंटीमेंट जो था, नैस्डैक हो गया, डाउ जोन्स हो गया, एस जी सारे रेड में क्लोज हुआ है। एंड कल ज़्यादातर चांस जो रहेगा मार्केट, हमारा जो एशियन मार्केट कल कैसे मॉर्निंग में मार्केट कैसे खुलता है उसके ऊपर भी डिपेंड करेगा। उसके साथ साथ लास्ट जो ट्रेडिंग आवर्स है उसका भी सेंटीमेंट थोड़ा कैरी फॉरवर्ड होगा, इसीलिए ज़्यादातर चांस है मार्केट गैप डाउन ओपन होने का। फिर भी हम लोग सारे पोजीशन में, क्योंकि हम लोग जब intraday trading के लिए आते हैं हम लोग को न्यूट्रल रह के करना पड़ेगा, जैसे कि गैप अप गैप डाउन या फ्लैट ओपन जो भी है सिनेरियो के लिए हम लोगों को रेडी रहना पड़ेगा। तो पहले चलिए पहले डेली चार्ट में हम लोग अगर देखेंगे, यहाँ पे अगर आप अच्छे से फॉलो करोगे तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन आ रहा है जो कि लास्ट टाइम का जो हाई था उसके साथ ये ट्रेंड लाइन फॉलो कर रहा है, जो कि फरवरी के मंथ में जो हाई लगाया था लगभग 37,800 के आसपास, वो हाई के बाद यहाँ पे 35,800 लगभग यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन को मार्केट रिस्पेक्ट कर रहा है। एंड डाउन साइड में अगर आप फॉलो किया जाए तो डाउन साइड में भी ऐसा एक ट्रेंड लाइन आ रहा है। जस्ट अ सेकेंड, मैं एक बार अच्छे से ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। अप साइड में ये तो ट्रेंड लाइन फॉलो हो रहा है एंड डाउन साइड में देखा जाए तो ये वाला ट्रेंड लाइन को मार्केट फॉलो कर रहा है। तो मार्केट एक ट्रेंड में चल रहा है। लास्ट टाइम जो मार्केट में सितंबर में डाउनफॉल आया था उसके बाद में फिर से अप्रैल महीने में ये जो लो के आसपास ये ट्रेंड लाइन का सपोर्ट मिल रहा है, तो अब ये ट्रेंड लाइन में अंदर चल रहा है। एंड ये ट्रेंड लाइन के बाद जब बाहर निकलेगा तब बड़ा मूवमेंट आ सकता है banknifty में। तो अगर अच्छे से दिखा जाए तो यहाँ पे तो ये जो शॉर्ट टर्म जो ट्रेंड लाइन अगर आप अपन देखेंगे, यहाँ पे शॉर्ट टाइम जो ट्रेंड लाइन है यहाँ पे ऐसा चल रहा है, तो यहाँ पे मार्केट ने रिस्पेक्ट किया था, फिर दूसरा बार आके यहाँ पे रिस्पेक्ट लेके यहाँ से ऊपर जा, गया, फिर से जाके ऊपर ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके ऊपर जाके क्लोज दिया। तो अभी इसके पास अभी जो नेक्स्ट अगर कुछ लास्ट फिफ्टीन डेज़ का ट्रेडिंग सेशन दिखा जाए तो एक रेंज के अंदर बैंकनिफ्टी में कम्प्लीटली ट्रेंड कर रहा है। जब ऐसा रेंज में अंदर ट्रेड करता है उसके बाद ये ट्रेंड लाइन रेंज के बाहर जब निकलता है मार्केट में मूवमेंट बहुत अच्छा से आते हैं। तो अगर ऊपर के साइड में दिखा जाए तो रेंज है thirty four thousand sorry thirty five thousand eight hundred का रेंज है। अपर साइड जो रेंज है ये रेंज है, जस्ट अ सेकेंड, ये रेंज है thirty five thousand eight hundred का अपर साइड का range, thirty five thousand eight hundred का रेंज, thirty five thousand eight hundred. और नीचे के साइड में जो रेंज है ये लगभग thirty four thousand five hundred ही हम लोग मान के चलते हैं। लास्ट ट्रेडिंग सेशन के अगर छोड़ दिया जाए उसमें वहाँ से रिपोर्ट, क्योंकि thirty four thousand five hundred कुछ दिन पहले आया था, फिर वहाँ से रिकवर होकर ऊपर गया, तो thirty four thousand five hundred. तो लगभग यहाँ पे जो रेंज बना है ये है थर्टीन हंड्रेड पॉइंट का रेंज, लगभग थर्टीन हंड्रेड से ट्वेल्व हंड्रेड से थर्टीन हंड्रेड पॉइंट का रेंज है। तो हम लोगों को इस रेंज के अंदर जब तक मार्केट ट्रेड कर रहा है हम लोगों को छोटी छोटी दोनों साइड मूवमेंट मिल सकते हैं। डाउन साइड भी आएगा, वहाँ से मार्केट रिकवर करके ऊपर जाएगा, फिर ऊपर जाके मार्केट रेजिस्टेंस फेस करेगा। ओके, के बाहर निकलेगा तभी जाके बड़ा मूवमेंट आ सकता है, जो कि हम लोगों को अगर thirty five thousand eight hundred level break break करे तो उसके ऊपर हम लोगों को जो टारगेट है नेक्स्ट टारगेट thirty six thousand seven hundred से लेकर thirty seven thousand first target रहेगा। नीचे के साइड में हम लोगों को जो नेक्स्ट टारगेट मिलेगा thirty four thousand four thirty four thousand level अगर ब्रेक किया जाए तो उसके बाद हम लोगों को नेक्स्ट जो नीचे के साइड में सपोर्ट मिलेगा थर्टी टू थाउजेंड, नेक्स्ट जब सपोर्ट मिलेगा हम लोगों को थर्टी थाउजेंड के आसपास। तो ये सपोर्ट दूर है, हम लोग बाद में डिस्कशन करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कल के साइड, कल के इंटरडे में बैंकनिफ्टी कौन से लेवल पे बेस्ट मूवमेंट कर सकते हैं। तो इंटरडे के लिए हम लोग पहले फिफ्टीन मिनट्स के चार्ट में देख लेंगे। तो आ गया है फिफ्टीन मिनट्स के चार्ट में, जस्ट अ सेकेंड। तो अभी फिफ्टीन मिनट्स के चार्ट के ऊपर आ गया है। तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जैसे बैंकनिफ्टी में जैसे फॉल आया था तो ये क्या किया मार्केट, तो ऐसे गैप डाउन ओपन हुआ था, देन जाके ये इसने price action बनाया। तो price action अगर देखा जाए तो कंटिन्यूअसली लोअर लो ऐसा कंटिन्यूअस price action बनाया। उसके बाद जब ये लेवल को thirty four thousand five hundred जब लेवल है, ये राउंड लेवल को जब ब्रेक किया, मार्केट वन वे फॉल दिया। तो यहाँ पे ज़्यादातर पैनिक सेलिंग होता है, जो कि बायर रहता है उसका स्टॉप लॉस काटना चालू होता है, तो यहाँ पे मूवमेंट बहुत फास्ट होता है। उसके बाद मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे एक रेंज बनाया। तो कंटिन्यूअसली अगर दिखा जाए तो मार्केट यहाँ पे कंटिन्यूअसली लगभग दो घंटा ढाई घंटा के आसपास इसने रेंज बनाया। जब ये रेंज को ब्रेक किया फिर continuously upside one way recovery हुआ, तो जो कि जाके पिछले रेजिस्टेंस के आसपास जाके इसने फिर से रेजिस्टेंस लिया। उसके बाद आके इसने down side thirty four thousand five five fifty eight के आसपास आके क्लोज दिया। तो ज़्यादातर कल का सिनेरियो क्या हो सकता है, कल का सिनेरियो ज़्यादातर चांसेस है गैप डाउन ओपन होने का। तो लगभग अगर मान लीजिए मार्केट अगर बड़ा गैप डाउन ओपन हो गया, इस लेवल के आसपास ओपन हो गया, तो ये गैप डाउन नीचे के साइड में अगर ओपन हुआ, अगर नीचे के साइड में इस लेवल के आसपास कहीं के गैप डाउन ओपन हो गया, देन ज़्यादातर चांस है ये सपोर्ट को मार्केट रेस्पेक्ट करेगा, क्योंकि ये इतना बड़ा गैप डाउन ओपन होने के बाद फिर से इसमें सेलर इंटरेस्टेड नहीं रहेगा, क्योंकि लास्ट फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में जो लोग शॉर्ट करके ले गए थे उन लोगों को अच्छा प्रॉफिट बुकिंग चालू हो जाएगा। देन उन लोग क्या प्रॉफिट बुकिंग करना चालू करेगा तो मार्केट थोड़ा अप साइड जा सकता है। देन यहाँ पे जो सेलर रहता है, जो ऑलरेडी बायर है, उतना पैनिक नहीं होगा, क्योंकि उनका सपोर्ट लेवल के आसपास मार्केट, उनका जो बाइंग लेवल है उसके पास अपन मार्केट ओपन होगा, फिर उनका जो स्टॉप लॉस है थोड़ा बफर हो जाएगा। तो यहाँ पे ज़्यादातर चांसेस कम रहेगा मार्केट फिर से फॉलो होने का। लेकिन मार्केट का साथ हम लोगों को सुप्रीम रहना है। मार्केट क्या कर सकता है, इस लेवल के पास ओपन हुआ, देन यहाँ से मार्केट वन वे रिकवरी, लेकिन वन वे रिकवरी तब जाके पॉसिबल है जब यहाँ पे थोड़ा बहुत रेंज बनाया गया। यहाँ पे अगर रेंज बना दिया कुछ देर तक, यहाँ पे रेंज बनाया, यहाँ पे बायर एक्यूमुलेट हुआ, देन जाके जब इस लेवल को फिर से मार्केट ने ब्रेक करेगा thirty four thousand two fifty के आसपास, देन फिर से ये ऊपर साइड जा सकता है एंड जाके लास्ट जो फ्राइडे का साइड है इस साइड में जाके रुक सकता है। तो यहाँ से क्या करेगा, फिर से उस लेवल को रेजिस्टेंस ले सकता है। अगर मान लीजिए मार्केट फ्लैट ओपन हो गया, फ्लैट यानी सिक्स नाइन्टी के thirty four thousand six hundred five hundred इस लेवल के आसपास ओपन हुआ, ओपन होने के बाद जब मार्केट इस लेवल को ब्रेक करेगा then thirty four thousand four hundred के आसपास, फोर हंड्रेड से लेके फोर फिफ्टी, इस लेवल को फोर फिफ्टी, इस लेवल को हम लोग मान के चल सकते हैं, इस लेवल को ब्रेक करेगा देन अगर जो लोग लास्ट फ्राइडे को बाइंग करके लेगा तो वो लोग ट्रैप हो जाएगा, फिर से फॉलो होके लास्ट ट्रेडिंग डेज के अंदर आ सकते हैं। तो हम लोगों के लिए मेन जो रेंज रहेगा कल का, ये रेंज के अंदर ही रहेगा। अगर गैप फ्लैट ओपन हो गया देन डाउन साइड में यहाँ तक आ सकता है। यहाँ पे आने के बाद अगर यहाँ पे मार्केट रेंज बना के फिर से इस रेंज को ब्रेक करेगा तब जाके बड़ा सेलिंग आ सकता है यहाँ पे। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो गया देन गैप डाउन ओपन होने के बाद इस लेवल को रेंज बना के आसपास जब ब्रेक करेगा ऊपर साइड में इस लेवल तक जा सकता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आएगा, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.